उसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, और ये है laws of probability. Laws of probability ज्यादातर यार काफी शॉर्टली डिस्कस किया जाता है, लेकिन मैं थोड़ी सी डिटेल आप लोगों को बता दूंगा। उसके अंदर कुछ पॉइंट्स हैं जो स्टूडेंट के जहन में आ सकते हैं, वो भी हम डिस्कस कर लेंगे। तो सबसे पहली बात, लॉज ऑफ प्रोबेबिलिटी है क्या, आप यूज क्यों करते हो? दो ही लॉज को डिस्कस करेंगे यार हाई लेवल पे, बाकी भी डिस्कस किए जाते हैं, बाइनोमियल भी होता है एक प्रोबेबिलिटी, ये हम डिस्कस करेंगे। तो हम अभी बुक से स्टिक रहेंगे। इवन बुक में तो मल्टीप्लिकेशन लॉ उन्होंने लिखा हुआ नहीं है, लेकिन उसको भी हम देख लेंगे क्या होता है, वो क्वेश्चंस में आप इस्तेमाल कर रहे होते हो उसको। तो लॉज ऑफ प्रोबेबिलिटी में आप दो लॉ यूज कर रहे होगे, एक होगा लॉ ऑफ एडिशन, एडिशन का होगा, और एक होगा लॉ ऑफ मल्टीप्लिकेशन। अब ये आप यूज कब कर रहे होते हो मल्टीप्लिकेशन? तो देखो, अगर आपको बोला जाए, अगर आपके पास मल्टीपल इवेंट्स है, एक इवेंट ए है, इवेंट बी है, इवन तीन इवेंट हो तब भी आप ये लगा रहे होते हो, लेकिन तीन इवेंट की कैलकुलेशन बड़ी मुश्किल हो जाती है। इवन तीन इवेंट्स की जो यूनियन की कैलकुलेशन है, एडिशन, लॉ ऑफ एडिशन मुश्किल होता है वो। तो आप लोगों की बुक में भी दो का डिस्कस किया हुआ है, तो दो ही का हम कंसीडर करते हैं कि अगर आपको किसी सिचुएशन में बोला जाए कि आप प्रोबेबिलिटी निकालो कि या तो इवेंट ये हो, मतलब फॉर एग्जाम्पल और की कंडीशन होती है जहन में रखना कि जब भी एडिशन, लॉ ऑफ एडिशन आपने अप्लाई करना है वहां पे आपके पास और लिखा हुआ होगा, और जब भी मल्टीप्लिकेशन करना होगा वहां पे आपके पास एंड लिखा हुआ होगा। तो ये तो इनकी पहचान है, आप इस तरह कर सकते हो याद कि फॉर एग्जाम्पल आपको बोला जाए कि या तो इवेंट ए परफॉर्म हो या इवेंट बी परफॉर्म हो, या मतलब उर्दू में आप, सॉरी इंग्लिश में और बोलते हो आप, कि या तो इवेंट ए हो और इवेंट बी हो, तो आप यहाँ पे क्या यूज करते हो, लॉ ऑफ एडिशन यूज कर रहे होते हो। तो लॉ ऑफ एडिशन का पूरा फॉर्मूला क्या है आप देख सकते हो, इतना मुश्किल नहीं है। लॉ ऑफ एडिशन का पूरा फॉर्मूला जो आप लिखते हो वो होता है कि प्रोबेबिलिटी ऑफ ए और बी, कि या तो इवेंट ए हो और बी या बी हो, इसकी प्रोबेबिलिटी निकालने का फॉर्मूला होता है probability of A plus probability of B minus probability of A intersection, या फिलहाल ए एंड बी लिख दो। अब इस फॉर्मूला आया कहां से, क्या मतलब है? सबसे पहले तो मैं कंफ्यूजन आप लोगों के हल कर दूं। आमतौर पर स्टूडेंट के जहन में आ सकती है बात कि ए और बी का मतलब क्या है। स्टूडेंट ये समझते हैं कि ए और बी का मतलब है कि या तो इवेंट ए परफॉर्म हो या इवेंट बी परफॉर्म हो। लेकिन याद रखना इस और का मतलब इंग्लिश में तो शायद आप ये ले सकते हो, लेकिन मैथ में जो आप लेते हो ना, यहाँ पे जो और है वो इंक्लूसिव और है। इंक्लूसिव और का मतलब कि यहाँ पे तीसरा केस भी डिस्कस किया जाता है जो कि बोथ का होता है, कि या तो इवेंट ए परफॉर्म हो जाए या इवेंट बी परफॉर्म हो जाए, या बोथ का केस भी डिस्कस किया जाता है। तो जरा समझ लो ये और यहाँ पे आपको एंड नजर आ रहा है, इनमें फर्क क्या है। तो और के मैंने आपको तीनों केसेस बता दिए कि या तो इवेंट ए परफॉर्म हो या इवेंट बी परफॉर्म हो, या ऐसे भी केसेस हैं जिसमें दोनों परफॉर्म हो रहे होंगे। लेकिन और एंड में क्या फर्क है? एंड में होता है कि लाजमी ये दोनों इवेंट परफॉर्म हो, लाइक उसमें कंडीशन नहीं होती कि ए हो बी हो, नहीं, पी ए एंड बी मतलब probability of A and B का मतलब कि दोनों इवेंट परफॉर्म हो, इसके अंदर बस ये वाली चीज कंसीडर की जाती है। जबकि ए और बी में मैंने आपको तीनों केस बता दी। इसमें जो और है ना, अगर स्ट्रिक्टली अगर आप बात करो तो और का मतलब एक्सक्लूसिव और होता है। एक्सक्लूसिव और का मतलब ये लॉजिक के टर्म है यार, मैथ की फील्ड है पूरी लॉजिक, वहां पे आप ये बातें यूज कर रहे होते हो कि और अगर आपका एक्सक्लूसिव है इसका मतलब बोथ वाला केस आप डिस्कस नहीं करोगे, लेकिन अगर और इंक्लूसिव हो तो आप फिर बोथ वाला केस भी डिस्कस करते हो, जो कि हम यहाँ पे कर रहे होते हैं। तो ये तो मैंने आपको और और एंड में फर्क बता दिया। ये आपको सवाल में एग्जैक्ट बताया जाएगा। आप 7.5 के जितने भी सवाल निकालो उसमें कोई बात छुपी भी नहीं होगी। ए और बी को आइदर भी बोला जाता है कि आइदर ए परफॉर्म हो या बी परफॉर्म हो, या तो ए परफॉर्म हो जाए या बी परफॉर्म हो जाए, तो आइदर का वर्ड भी एसोसिएट किया जाता है, इसको भी आप जहन में रखना। अब सवाल ये कि सर ये फॉर्मूला मतलब आया कहां से, माइनस क्यों आप इसको कर रहे हो, क्या सीन है पूरा? तो यार ये सिंपल एक वेन डायग्राम का कॉन्सेप्ट होता है। वेन डायग्राम में अगर आपके पास फॉर एग्जाम्पल, क्योंकि देखो प्रोबेबिलिटी अगर आपने निकालनी है तो काउंटिंग आपको आनी चाहिए, आपको पता होना चाहिए ए और बी में कितने एलिमेंट्स आते हैं, उसके बाद आप प्रोबेबिलिटी निकाल रहे होगे। तो फॉर एग्जाम्पल आप ये बोल दो कि सेट ए है, ये सेट बी है। फॉर एग्जाम्पल सेट ए के अंदर हम 4-5 एलिमेंट कंसीडर कर लेते हैं, ठीक है। इसी तरह सेट बी के अंदर भी 5, 6, 7 जो भी एलिमेंट्स हैं वो कंसीडर कर लेते हैं। तो अगर आप काउंट करो यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 7, ए के अंदर 7 एलिमेंट्स हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, बी के अंदर 9 एलिमेंट्स हैं। लेकिन अब यहां पे बात ऑब्जर्व करोगे कुछ ऐसे भी एलिमेंट्स हैं जो इनके दरमियान कॉमन है। फॉर एग्जाम्पल जो 3 एलिमेंट है ये कॉमन है, ये आपने ए के अंदर भी काउंट किए हैं, लाइक ए के अंदर भी आपने 3 एलिमेंट्स को काउंट किया है, मतलब यहां पे भी 3 एलिमेंट्स काउंट हुए हैं, जबकि बी के अंदर भी आपने 3 एलिमेंट्स को काउंट किया है, हालांकि वो सेम 3 एलिमेंट ही है। तो क्या ये काउंटिंग का फॉल्ट है? नहीं, ये फॉल्ट है, लेकिन इस फॉल्ट को हम ठीक कर देंगे। आपने एक चीज को 2 दफा काउंट किया है तो कंपनसेट करने के लिए आप क्या करो, एक दफा सब्ट्रैक्ट कर दो। चीज आपने 2 दफा काउंट की, 3 और 3 6 कर दिया आपने, होने कितने चाहिए 3, मतलब एक दफा आपने एक्स्ट्रा कर लिया, तो आप क्या करो एक दफा माइनस कर दो। तो ये जो माइनस वाली चीज आपको नजर आ रही नहीं, क्या है जो कॉमन है, जिसमें अगर आप प्रोबेबिलिटी के लैंग्वेज में बोलो ये वो रीजन है जिसमें इवेंट ए भी परफॉर्म हो रहा है, इवेंट बी भी परफॉर्म हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बोलूं कि प्रोबेबिलिटी निकालो कि या तो ए परफॉर्म हो या बी परफॉर्म हो, और ए आपको गिवन है कि इवन नंबर 2 4 6 डाई जब आपने रोल किया, और बी आपके पास क्या है कि लेस देन 4 नंबर हो, मतलब 1 2 3 लेस देन 4 ये है। तो आप यहाँ पे ऑब्जर्व करोगे कि ए और बी की प्रोबेबिलिटी हम निकाल तो लेंगे, लेकिन इसमें एक ऐसा केस भी है जिसमें दोनों इवेंट एक साथ परफॉर्म हो रहे हैं। वो कौन सा है? जब इस पे 2 आ रहा है, फॉर एग्जाम्पल 2 आपके पास आ जाए तो ए भी परफॉर्म हो रहा है, बी भी परफॉर्म हो रहा है। तो जब आप इसकी प्रोबेबिलिटी निकालोगे, इसकी प्रोबेबिलिटी में आपने 2 को कंसीडर किया हुआ है, इसी तरह इसकी प्रोबेबिलिटी निकालोगे, इसमें भी आपने 2 को कंसीडर किया हुआ है। तो मतलब 2 एक ऐसी चीज है जिसमें आपने दोनों जगह पे कंसीडर किया हुआ है, तो ये तो कैलकुलेशन को गलत कर देगा। तो कंपनसेट करने के लिए आप एक दफा सब्ट्रैक्ट कर रहे होते हैं कि जो कॉमन चीज है उसको एक दफा मैं सब्ट्रैक्ट कर दूं, क्योंकि वो 2 दफा काउंट होगी। तो ये रीजन है कि आपको यहाँ पे माइनस का नजर आ रहा है।
ये जो लॉ ऑफ एडिशन, इसको लॉ ऑफ एडिशन आप कहते हो, ये जनरलाइज्ड लॉ ऑफ एडिशन है। अब इसका एक स्पेसिफिक केस है। स्पेसिफिक केस क्या है कि अगर आपके इवेंट्स म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स बन जाए, बहुत दफा बताया म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स ऐसे होते हैं जो एक साथ परफॉर्म नहीं हो सकते। फॉर एग्जांपल एक इवेंट है इवन नंबर और दूसरा इवेंट कर लेते हैं ऑड नंबर। अब आपको पता है ए और बी, या तो ए परफॉर्म होगा या बी परफॉर्म होगा। ऐसा पॉसिबल नहीं है कि ए और बी एक साथ परफॉर्म हो, ये यहां पे एक साथ परफॉर्म नहीं हो सकते। तो याद रखना जब भी आपका इवेंट जो है, आपके इवेंट जो है वो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स हो तो ए एंड बी की प्रोबेबिलिटी जीरो हो जाती है। जीरो प्रोबेबिलिटी मैं आपको बताई थी उस वक्त होती है जब वो चीज नहीं हो सकती। तो आप ये ऑब्जर्व कर सकते हो ए और बी एक साथ नहीं हो सकते। ए एंड बी का मतलब एक साथ होना, एंड जब आ गए तो उसका मतलब एक साथ, तो एक साथ नहीं हो सकते। तो जब भी इवेंट्स म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स हैं तो probability of A and B क्या हो जाएगी, जीरो के बराबर हो जाएगी। तो आपके पास सिंपल एक फॉर्मूला आ जाएगा, पी ए और बी का फॉर्मूला बन जाएगा probability of A plus probability of B। तो ये जो फॉर्मूला है आप उस वक्त यूज करोगे जब आपके इवेंट्स म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स होंगे, ठीक है। और ये जो ऊपर वाला फॉर्मूला है इसको आप बोल दोगे जब आपके इवेंट म्यूचुअली इंक्लूसिव होंगे। इंक्लूसिव का मतलब कुछ ना कुछ कॉमन आ रहा होगा, ठीक है। म्यूचुअली इंक्लूसिव बोल दो या not mutually exclusive बोल दो, दोनों टर्मिनोलॉजी आप यूज कर सकते हो कि कुछ ना कुछ आपका कॉमन आ रहा है उनके दरमियान। तो ये है लॉ ऑफ एडिशन। ये आप उस वक्त यूज करोगे जब भी आपका सवाल में बोला जाएगा कि या तो इवेंट ए परफॉर्म हो या इवेंट बी परफॉर्म हो, तो प्रोबेबिलिटी आपको निकालनी होगी। 7.5 का पहला क्वेश्चन ये है कि या तो फॉर एग्जांपल डाई फेंक रहा हूं, या तो 4 आए या 5 आए। अब आपको पता है 4 5 एक साथ नहीं आ सकता, या तो 4 आएगा या 5 आएगा, ठीक है। तो ए और बी का केस होगा, इस तरीके से हम उसको सॉल्व करेंगे। अब दूसरा प्रिंसिपल है मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल, ठीक है। मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल क्या होता है कि अगर आपको निकालनी हो P event A and event B, कि ए एंड बी इसकी प्रोबेबिलिटी आपको निकालनी है, तो यहां पे भी मौजूद था। अब यहां पे आप जो पहला वाला केस आप लोगों के सामने लिखा हुआ है ना, इसमें आपको पता है पी ए एंड बी आ रहा है, इसको हम कैसे निकालेंगे? तो यार इसको निकालने के मैं आपको दो तरीके बता देता हूं। पहले मैं ये बता देता हूं, फिर मैं वहां पे आता हूं। जब भी आपको लॉ ऑफ मल्टीप्लिकेशन यूज करना है, ये कब यूज करते हो आप? जब आपको बोला जाए कि दोनों इवेंट एक साथ परफॉर्म हो। अब इसके डिफरेंट केस होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप डाई की एग्जाम्पल लो तो दो डाई को अगर आप साइमल्टेनियसली फेंकोगे तो वो दोनों एक साथ परफॉर्म होंगे ना। फॉर एग्जाम्पल पहले डाई पे 5 आ जाएगा, दूसरे पे 10 आ जाएगा, या एक डाई को आप दो दफा फेंको, बात एक ही होती है, पहले पे 5 आ गया, दूसरे पे 6 आ गया फॉर एग्जाम्पल, तो ये दोनों इवेंट एक साथ परफॉर्म हो रहे होंगे। तो आप वहां पे यूज करते हो P and B, P A and B, जब आपको बोला जाए कि दोनों चीजें साइमल्टेनियसली या सेम टाइम पे अकर होंगी तो इनकी प्रोबेबिलिटी क्या है। या फिर आप दो चीजों को रैंडम दो चीजें ले लेते हो। फॉर एग्जाम्पल आप बोलो कि हेड आना इसकी प्रोबेबिलिटी एंड डाई में 2 आना, मतलब एक एक्सपेरिमेंट है कि आपने कॉइन टॉस किया है उसमें हेड आना एंड उसकी प्रोबेबिलिटी, एंड के साथ आप लिखोगे कि आपने कॉइन टॉस सॉरी एक डाई फेंका उसके ऊपर 2 आ जाए, तो हेड आना और 2 आना इसकी प्रोबेबिलिटी आपको निकालनी है। और एंड लिखा होता है कि हेड आए एंड 2 आए इसकी प्रोबेबिलिटी निकालो। तो आपको पता है हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है सिंगल टॉस में 1/2, 2 आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी 1/6। आप इसको मल्टीप्लाई कर दोगे तो प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी 1/12, मतलब 1/12% चांसेस है, सॉरी 1/12 चांसेस है कि अगर आप कॉइन टॉस करो उस पर हेड आ जाए और डाई फेंकोगे उसके ऊपर 2 आ जाए। इस चीज के होने के, दोनों चीजों के होने के एक साथ बात की जा रही है, कितने चांसेस है भाई 1/12 चांसेस है। तो इसी तरह फॉर एग्जाम्पल आपने एक डाई फेंका या उसके साथ आपने कार्ड की एग्जाम्पल ले ली, या फॉर एग्जाम्पल आपने दो कार्ड उठा लिए, पहली दफा कार्ड उठाया, फॉर एग्जाम्पल आप बोलो पहली दफा कार्ड उठाया तो आपके पास रेड कार्ड आना चाहिए, दूसरी दफा जब कार्ड उठाया जाए तो आपके पास ब्लैक आना चाहिए। तो अब ये दोनों इवेंट क्या हो जाएंगे एक साथ परफॉर्म करने आपने, इसमें आप यूज कर रहे होते हो। तो पहले इवेंट की प्रोबेबिलिटी आप लेते हो, दूसरे इवेंट की प्रोबेबिलिटी लेते हो, उनको आपस में क्या कर देते हो मल्टीप्लाई कर देते हो। तो जब दो इवेंट एक साथ परफॉर्म होते हैं तो आप क्या यूज कर रहे होते हो probability of A and B, और आपको बताया जाएगा एंड से बताया जाएगा कि दोनों चीजें एक साथ परफॉर्म होंगी। तो इसके लिए आप सिंपल फॉर्मूला यूज करते हो, आप क्या करते हो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए को मल्टीप्लाई कर देते हो प्रोबेबिलिटी ऑफ, अब ये चीज जो है थोड़ी आपको अजीब सी लगेगी, फिलहाल इसको इग्नोर कर दो फिलहाल। चलो मैं पहले ऐसे लिखवा दूं ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो। ये प्रोबेबिलिटी है, तो इसको आप कहते हो लॉ ऑफ मल्टीप्लिकेशन। कब यूज होगा, जब दो इवेंट एक साथ परफॉर्म हो रहे होंगे तब आप ये यूज कर रहे होते हो उनकी प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए। लेकिन इसमें अब शर्त क्या होती है कि इवेंट जो है वो आपके इंडिपेंडेंट होने चाहिए। ये जो फॉर्मूला आप लोगों के सामने लिखा हुआ है, शर्त इसमें क्या है कि इवेंट आपके क्या होने चाहिए, इंडिपेंडेंट होने चाहिए। अब इंडिपेंडेंट इवेंट मैंने आपको बताया थे, इंडिपेंडेंट इवेंट की बहुत एग्जांपल्स हैं, डिफरेंट आप कंसीडर कर सकते हो। फॉर एग्जांपल अभी मैंने कितने एग्जांपल दिए हैं कि आपने दो डाई फेंकने, अब पहले डाई पे कुछ भी आ जाए इसका असर दूसरे डाई के ऊपर नहीं होगा। पहले डाई पे 2 आ जाए, दूसरे डाई पे कुछ भी आ सकता है। तो अगर पहले इवेंट का इंपैक्ट दूसरे के ऊपर ना हो या दूसरे का इंपैक्ट पहले के ऊपर ना हो, तो उन इवेंट्स को आप क्या कहते हो, इंडिपेंडेंट इवेंट, कि यार वो इंडिपेंडेंट है, कोई एक दूसरे के ऊपर असरअंदाज नहीं हो रहा। कि ये ना कि अब दूसरा डाई पहले फेंक दिया तो पहले डाई पे मसला हो गया, नहीं, या पहला फेंक दिया दूसरे के ऊपर मसला नहीं, इंडिपेंडेंट नहीं है। इसी तरीके से आप एक डाई फेंको उसके साथ कॉइन को टॉस करो, इंडिपेंडेंट इवेंट्स है, कोई असर नहीं पड़ेगा। आप डाई के ऊपर कुछ भी आ जाए कॉइन को कोई मसला नहीं है, तो ये दोनों क्या होंगे, इंडिपेंडेंट इवेंट होंगे। इसी तरीके से फॉर एग्जाम्पल आप एक कार्ड आपने उठाया, पहला आपने रेड कार्ड उठाया, पहला इवेंट क्या है कि रेड कार्ड उठाना, दूसरी दफा आपने ब्लैक कार्ड उठाना, अब कोई फर्क नहीं पड़ा। अगर आप रेड कार्ड उठाओ या अगर आप ब्लैक कार्ड उठाओ, ये इवेंट्स इंडिपेंडेंट कहलाए जाएंगे। रेड कार्ड अगर आपने उठा लिया तो उसमें ब्लैक को कोई असर नहीं पड़ेगा, लेकिन विद रिप्लेसमेंट अगर होगा, कहने का मतलब अगर आपने रेड कार्ड उठाया, दो कार्ड आपने उठाने थे, आपने रेड उठाया और उठाने के बाद दोबारा अगर आपने रख दिया और उसको शफल कर दिया तो ये इंडिपेंडेंट है। लेकिन अगर आपने दोबारा उठा के साइड में रख दिया तो बच्चों अब ये इंडिपेंडेंट नहीं कहलाया जाएगा। यहीं से हम एक और चीज पढ़ेंगे, वो है dependent. पहले भी मैंने आपको बताया था। तो dependent कौन से होंगे? जिसका दूसरे इवेंट पे असर हो रहा है पहले इवेंट का, मतलब दूसरा इवेंट जब आप परफॉर्म कर रहे हो और पहला इवेंट अगर हो गया है तो उसका असर दूसरे के ऊपर पड़ रहा है। फॉर एग्जाम्पल मैं सिंपल एग्जाम्पल देता हूं, आपने दो कार्ड उठाने हैं, फॉर एग्जाम्पल रेड कार्ड उठाने हैं, तो आपको पता है 26 रेड कार्ड होते हैं। तो पहला कार्ड अगर फॉर एग्जाम्पल आपसे बोला जाए रेड कार्ड उठाने की कितनी प्रोबेबिलिटी है, तो आप बोलोगे 26/52, टोटल 52 है, रेड टोटल 26 है, तो प्रोबेबिलिटी क्या है 1/2, ठीक है। अब दो केसेस है यहाँ पे, अगर आपने रिप्लेस कर दिया, जो पहला कार्ड उठाया था उसको दोबारा आपने उसके अंदर कर दिया, तो अब जो दूसरा इवेंट है वो इंडिपेंडेंट होगा। दूसरा इवेंट फॉर एग्जांपल आप रेड ही कहना चाह रहे हो, ब्लैक को छोड़ दो, दोबारा रेड की बात करते हैं, तो अगर दोबारा दूसरी दफा जब आप कार्ड उठाओगे रेड, तो तब भी उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी 26/52। ये केस है जब आप विद रिप्लेसमेंट करोगे, ये इंडिपेंडेंट है कि दूसरे इवेंट को कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि पहले इवेंट में आपने क्या किया था। अब अगर इसी को आपने dependent बनाना है तो आप विदाउट रिप्लेसमेंट कर दो। विदाउट रिप्लेसमेंट का मतलब कि आपने पहले इवेंट में जो कार्ड उठाया था ना उसको साइड पर रख दो, उसको फेंक दो। अब जब दूसरा रेड कार्ड उठाने की प्रोबेबिलिटी निकालोगे तो अब प्रोबेबिलिटी क्या होगी 25/51। क्यों? क्योंकि फॉर एग्जांपल आपने पहली दफा रेड कार्ड उठाया और उसको साइड पे रख दिया। अब जो कार्ड्स हैं उसके अंदर कितने कार्ड हैं, अब टोटल 51 कार्ड्स रह गए। रेड कितने रह गए, एक आपने उठा लिया था, रेड 25 रह गए। तो अब अगर आप दूसरे इवेंट की प्रोबेबिलिटी देखो, दूसरे इवेंट की प्रोबेबिलिटी होगी 25/51, मतलब पहला जो आपने परफॉर्म किया उसका असर दूसरे के ऊपर भी आ रहा है, तो इसको आप कहोगे dependent इवेंट है, दूसरा जो है वो डिपेंड कर रहा है पहले के ऊपर। इसी चीज को आप इस तरह लिखते हो, जो मैं दूसरा लिखवाने लगा था ना वो ये था कि probability of A multiply probability of B slash A। इस B slash A का मतलब क्या होता है, probability of A, sorry probability of B given that कि जो A जो है वो ऑलरेडी हो चुका है। मतलब इसको आप इस तरह कहोगे कि हम B की प्रोबेबिलिटी निकाल रहे हैं गिवन that कि A event हो गया है, A event हो गया, अब हम B की निकालना चाह रहे हैं। तो ये लिखने का मतलब ये है कि जो B है वो डिपेंड कर रहा है A के ऊपर, A event हो गया तो B की प्रोबेबिलिटी पे कोई फर्क पड़ रहा होगा, तो that's why इसको आप बोलते हो dependent इवेंट। और ये जो प्रोबेबिलिटी होती है ना, इसको आप बोलते हो कंडीशनल प्रोबेबिलिटी, जिसका कोई सवाल आप लोग में लिखा हुआ नहीं है, आप लोगों के ऐसे सवाल 7.5 में मिलेंगे। 7.5 का सवाल है, 7.4 का है, मैं बता देता हूं आप लोगों को, जिसमें वो केप्ट असाइड का है। हाँ, ये फॉर एग्जांपल, हाँ क्वेश्चन नंबर 6 पे आओ, ये dependent का है, लेकिन आप इस कहीं जिक्र भी नहीं कर रहे होगे इसके अंदर। इवन मैं बताऊंगा भी नहीं, शायद मैं डिस्कस कर दूंगा dependent है, लेकिन उनको फॉर्मूला ऐसा फैंसी हम कुछ भी यूज नहीं कर रहे होंगे वहां पे। लेकिन क्वेश्चन नंबर 6 को कंसिडर करते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 7.4 लिखा हुआ है कि एक बंदे के पास, एक बॉय के पास 4 व्हाइट मार्बल हैं, 5 ग्रीन मार्बल हैं।
A marble is drawn at random and kept aside, कि उसने एक मार्बल को उठाया है और उसने साइड पे रख दिया है। पहले कहा अनदर मार्बल is drawn, दूसरा उठाया। What is the probability that the second marble is green given that the first marble draw is white? कि अगर आपको बोला जाए कि पहला मार्बल जो है वो उसने व्हाइट उठाया है तो दूसरा मार्बल ग्रीन होगा, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है? तो फॉर एग्जाम्पल अगर उसने पहला मार्बल व्हाइट उठाया होगा तो क्या प्रोबेबिलिटी होगी व्हाइट उठाने की? व्हाइट 4 है और टोटल 9 कार्ड है, तो व्हाइट उठाने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी? 4/9। उसने व्हाइट उठाने के बाद साइड पे रख दिया था, तो अब ग्रीन की प्रोबेबिलिटी क्या है? उन्होंने बोला ना प्रोबेबिलिटी ऑफ ग्रीन बताओ, प्रोवाइडेड that, given that कि उसने व्हाइट उठा लिया पहले, तो गिवन that जो है ना ये टोटली कंडीशनल प्रोबेबिलिटी में आप यूज कर रहे होते हो कि उसने व्हाइट उठा लिया, अब बताओ ग्रीन की प्रोबेबिलिटी क्या होगी? तो देखो एक कार्ड उसने उठा लिया था ना, अब टोटल 8 कार्ड बच गए और कितने ग्रीन है? 5 ग्रीन है। तो ये जो प्रोबेबिलिटी आपने निकाली 5/8, ये कंडीशनल प्रोबेबिलिटी में आ रहा है, ये dependent इवेंट्स है यहाँ पे, लेकिन आपको फॉर्मूला डिस्कस नहीं कर रहे। और ऑब्वियसली इसमें दोनों की एंड वाला केस कोई भी नहीं था, इसमें बस प्रोबेबिलिटी आपको निकालनी थी। लेकिन अगर एंड की निकालनी होती तो आप क्या करते हैं, इनको मल्टीप्लाई करते हैं कि अगर आपको बोला जाए फर्स्ट मार्बल व्हाइट है एंड सेकंड मार्बल ग्रीन है, तो क्या प्रोबेबिलिटी है कि दोनों एक साथ होंगे, मतलब एंड का केस होगा, इसकी प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं। और जो 5/8 है ये क्या चीज है, ये है कि probability of B given that A हो गया। अगर ए ना होता तो बी की प्रोबेबिलिटी नहीं होती। फॉर एग्जाम्पल आपने पहली दफा ग्रीन व्हाइट ना उठाया होता तो अब इसके अंदर 8 ही होते, इसके अंदर 9 होते बॉल, 9 कार्ड्स होते हैं ना इसके अंदर, अगर आपने ना उठाया हुआ होता, कार्ड्स हैं क्या है, मार्बल्स हैं, तो अब इसके अंदर 9 मार्बल्स होते हैं, तो बी की प्रोबेबिलिटी 5/9 होती। लेकिन आपने ए इवेंट परफॉर्म कर लिया, उसका असर बेचारे बी के ऊपर पड़ा है, तो ये 5/8 इसकी प्रोबेबिलिटी होगी। तो निकाल ही dependent ही थे, लेकिन हम डिस्कस इतना नहीं करते क्योंकि वैसे ही आप निकाल ले तो इतना इशू नहीं होता। तो कहने का मतलब यहाँ पे चीजें मैंने आप लोगों को काफी डिस्कस की है। सबसे पहले आपने कंडीशनल प्रोबेबिलिटी देखी है। कंडीशनल प्रोबेबिलिटी जो है ये आप लोगों की बुक का हिस्सा नहीं है, लेकिन मैंने आप लोगों को बता दिया कि आप यूज कब करते हो। कंडीशनल प्रोबेबिलिटी आपकी उस वक्त यूज होती है जब आपके इवेंट जो है वो dependent है, मतलब एक इवेंट का असर दूसरे के ऊपर पड़ रहा है। और इंडिपेंडेंट इवेंट्स वो होते हैं जिनका आपस में कोई असर नहीं पड़ रहा, और उनकी प्रोबेबिलिटी किस तरह निकालते हो, जस्ट ए की प्रोबेबिलिटी निकालो, बी की प्रोबेबिलिटी निकालो और उनको आपस में मल्टीप्लाई कर दो। दोनों केस में मल्टीप्लाई करते हैं, लेकिन इस वाले केस में निकालने का तरीका डिफरेंट होता है। वो जो डाटा गिवन होता है, कितनी दफा टू वे टेबल आपको गिवन होता है, आप उसे कंडीशनल निकाल रहे होते हो। अलग अलग कैटेगरी है जिससे आप कंडीशनल निकालते हो, लेकिन एट the and आप करते क्या हो, dependent हो या इंडिपेंडेंट हो, प्रोबेबिलिटीज को आपस में मल्टीप्लाई कर रहे होते हो। तो मल्टीप्लाई उस वक्त करते हो जब आपको एंड का केस डिस्कस हो। एंड मतलब दोनों इवेंट एक साथ परफॉर्म हो, और और का मतलब या तो इवेंट ए परफॉर्म हो जाए या इवेंट बी परफॉर्म हो जाए। सेट की लैंग्वेज में ये जो और है इसको आप यूनियन से लिख रहे होते हो, क्योंकि यूनियन का मतलब ये होता है। यूनियन का मतलब क्या होता है, यूनियन में अगर आप देखो तो तीन किस्म के एलिमेंट आपको नजर आते हैं। एक वो एलिमेंट होते हैं जो सिर्फ ए से बिलोंग कर रहे होते हैं, अगर आप वेन डायग्राम में देखो कुछ ऐसे एलिमेंट है जो बी से बिलोंग कर रहे होते हैं, और तीसरे वो एलिमेंट होते हैं जो इंटरसेक्शन होते हैं। तो यूनियन ये जो और यहाँ पे काम करता है मैथमेटिकल सेट थ्योरी में, इसको आप यूनियन से लिखते हो। तो that's why कितनी दफा आपको ए यूनियन बी नजर आएगा यहाँ पे।
और जो एंड है ये काम होता है इंटरसेक्शन का, कि दोनों एक साथ परफॉर्म हो तो इंटरसेक्शन आप यूज कर रहे होते हो, ये जो रीजन होता है, तो एंड की जगह नॉर्मली आप इंटरसेक्शन यूज कर रहे होते हो। तो बच्चों अभी तक हमने क्या डिस्कस किया, लॉ ऑफ एडिशन यूज किया, ये पूरा लॉ ऑफ एडिशन है। अगर आपके इवेंट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है तो फिर इंटरसेक्शन की प्रोबेबिलिटी जीरो होती है, क्योंकि दो इवेंट एक साथ परफॉर्म नहीं हो सकते ना, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है, या तो ये हो या वो हो, तो फिर आप ये वाला फॉर्मूला यूज करोगे। अगर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं है तो आप ये वाला यूज कर रहे हो। तो ये आपको सवाल में देख के पता चल जाता है, जब सवाल होंगे तो आप खुद ही समझ जाओगे इंटरसेक्शन कुछ आ रहा है नहीं आ रहा, और आप आसानी से कर लोगे। जैसे क्वेश्चन नंबर 1 है, डाई फेंकी आपने 4 आए या 5 आए, अभी म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट है, ऐसा पॉसिबल नहीं कि 4 भी आ जाए 5 भी आ जाए, नहीं, अलग अलग ही होंगे। और फॉर एग्जाम्पल अगर आपको बोला जाए कि दो इवेंट एक साथ परफॉर्म हो रहे हैं, ये फॉल करेगा लॉ ऑफ मल्टीप्लिकेशन के अंडर, किस तरीके से आप निकालोगे, आप दोनों इवेंट की प्रोबेबिलिटीज को आपस में मल्टीप्लाई करोगे प्रोवाइडेड वो इंडिपेंडेंट है, ठीक है। अगर वो इंडिपेंडेंट नहीं है, मल्टीप्लाई फिर भी करना है, लेकिन प्रोबेबिलिटीज आप डिफरेंट तरीके से निकाल के फिर भी आप मल्टीप्लाई करोगे। लेकिन ये मैं इस पे क्यों जोर दे रहा हूं कि वो इंडिपेंडेंट हो, क्योंकि आमतौर पर स्टूडेंट के जहन में ये भी आता है जब वो ये पहला केस देखते हैं ना, अब मैं जो इस बात पे शुरू में बताना चाह रहा था, अब आप लोगों ने काफी नॉलेज सीख लिया, अब मैं आपको बताता हूँ, और ये आखिरी बात है, फिर हम लेक्चर कंप्लीट करते हैं, कि आमतौर पर स्टूडेंट जब ये वाला केस देखते हैं ना ए और बी का, तो यहाँ पे वो कहते हैं कि सर आप ए एंड बी की प्रोबेबिलिटी यहाँ पे भी तो निकाल सकते हैं ना इस तरीके से कि आप ए की प्रोबेबिलिटी को मल्टीप्लाई करें, बी की प्रोबेबिलिटी को मल्टीप्लाई कर दें। लेकिन नॉर्मली आप देखोगे इन वाले केसेस में आप इस तरह कर नहीं रहे होते, ऐसा कर भी रहे होते हो। एग्जाम्पल दे देता हूं मैं आपको, 7.5 में एक सवाल है आपका जिसमें लिखा हुआ है हबीब किसी क्वेश्चन को सॉल्व करें, पता नहीं 1/4 चांसेस है, ताहा सॉल्व करें 1/5 चांसेस है, तो वो दोनों जो है वो क्या है यहाँ पे, वो इंडिपेंडेंट इवेंट है। इस चीज को याद रखना है, जो टेक्निक आप यूज करते हो ना ये इंडिपेंडेंट इवेंट पे करते हो। वंस आपको पता चल जाए कि इवेंट्स इंडिपेंडेंट है तो आप उनकी प्रोबेबिलिटीज को मल्टीप्लाई कर देते हो, ठीक है। लेकिन सवाल ये है कि आपको पता कैसे चलेगा कि वो इंडिपेंडेंट है, ठीक है। एक मैं आप लोगों को थोड़ी सी चीज बता रहा हूं कि जब इवेंट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव होते हैं तो वो इंडिपेंडेंट तो हो ही नहीं सकते, वो डिपेंडेंट बन जाते हैं। ये बात अब आपको कोई बताएगा नहीं, ये थोड़ी सी आप नेक्स्ट लेवल की बात है, जिसको शौक हो वही सीखे इन चीजों को, कि इवेंट अगर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हैं तो वो इंडिपेंडेंट तो हो ही नहीं सकते, वो डिपेंडेंट होंगे। क्यों? म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का मतलब क्या होता है, अगर ए परफॉर्म हो गया तो बी परफॉर्म नहीं होगा, अगर बी हो गया तो ए परफॉर्म नहीं होगा, ठीक है। तो ये डिपेंडेंट हो गए ना कि अगर ए हो गया तो बी परफॉर्म नहीं हो सकता, मतलब बी डिपेंड कर रहा है ए के ऊपर। इसी तरह अगर बी पहले हो गया तो ए नहीं हो सकता। तो जब भी इवेंट्स म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हैं तो इंडिपेंडेंट तो हो ही नहीं सकते। तो जहन में रखना, जब भी इवेंट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है तो प्रोबेबिलिटी आप इस तरह नहीं निकालोगे, मल्टीप्लाई कर दोगे, प्रोबेबिलिटी जीरो होगी। और उस वक्त आप ये मुझसे नहीं पूछोगे सर जीरो कैसे हुई, आप मल्टीप्लाई करो तो जीरो तो नहीं आ रही, इसलिए क्योंकि वो भाई इंडिपेंडेंट के लिए है। और जब इवेंट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है तो वो इंडिपेंडेंट होते ही नहीं है, वो डिपेंडेंट होते हैं, ठीक है।
और dependent होते हैं, फिर आप देखो कि किस तरीके से dependent है। आप ये बोलोगे यार ये तो एक साथ हो ही नहीं सकते, डिपेंड है लेकिन ये बहुत ही शदीद किस्म के डिपेंड है कि एक साथ हो ही नहीं सकते, तो आप बोलोगे हाँ यार उसकी प्रोबेबिलिटी जीरो है। तो पहले तो आप ये चीज ध्यान में रख लो, म्यूचुअली में आप मल्टीप्लाई नहीं कर पा रहे। फिर अगर आप इसकी बात करो जो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव ना हो, अगर इवेंट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं है तो फिर दो कैटेगरी है, वो dependent भी हो सकते हैं, वो इंडिपेंडेंट भी हो सकते हैं। अब ये डिपेंड करेगा सवाल के ऊपर। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको एग्जाम्पल दिया है कि अगर इवेंट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं है तो ए एंड बी की प्रोबेबिलिटी दो किस्म से निकाली जाएगी। या तो डाटा में कुछ गिवन होगा, फॉर एग्जांपल 7.5 में ऐसे क्वेश्चन है जिसमें लिखा हुआ है ऑड नंबर आ जाए या इवन नंबर आ जाए, सॉरी ऑड नंबर आ जाए या प्राइम नंबर आ जाए। अब ये दो ऐसे इवेंट हैं जो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं है भाई, ऑड नंबर या प्राइम नंबर, इसमें कॉमन आउटपुट है, 3 आ जाए, 5 आ जाए, 7 आ जाए, ऑड भी है प्राइम भी है, इसका मतलब ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं है। तो उसमें आप इसकी प्रोबेबिलिटी कैसे निकालोगे, आप सेट से कंसीडर कर रहे होगे, आप देखोगे यार इसमें इंटरसेक्शन वाले केस कितने हैं, आप वो डिस्कस करोगे, जितने नंबर ऑफ केसेस होंगे इंटरसेक्शन वाले डिवाइड कर दोगे टोटल से, तो आपके पास इंटरसेक्शन की प्रोबेबिलिटी आ जाएगी। क्यों? क्योंकि वहां पे आपको नहीं पता वो dependent है या इंडिपेंडेंट है, और इन केसेस में ज्यादा dependent ही होते हैं। या आपको कैसे पता चलेगा, आप ए और बी की प्रोबेबिलिटी मल्टीप्लाई कर लेना। आप जब ए और बी की प्रोबेबिलिटी मल्टीप्लाई करोगे और जो ए इंटरसेक्शन बी की आपने प्रोबेबिलिटी निकाली होगी, आप मैच कर लोगे, दोनों आपस में बराबर नहीं होंगे, तो खुद ही बात कंफर्म हो जाएगी कि यार उस वाले केस में वो dependent है, वो इंडिपेंडेंट नहीं है। और जब इवेंट आपके dependent हो तो आप ये मल्टीप्लाई करके नहीं निकाल सकते। इसी तरह कुछ ऐसे केस हैं जिसमें इस वाले केस में आप मल्टीप्लाई करके निकाल रहे होगे, और वो मैंने आपको 7.5 की एग्जांपल दी थी कि ताहा और वो हबीब वाला क्वेश्चन था, अब वो इंडिपेंडेंट इवेंट थे, तो वहां पे ए और बी की प्रोबेबिलिटी में आप इसकी प्रोबेबिलिटी कैसे निकाल रहे थे, मल्टीप्लाई करके निकाल रहे थे। तो बच्चों डिटेल में मैंने शुरू में आप लोगों को कोर्स के लिए बता दी इंपॉर्टेंट बातें कि किन बातों को जहन में रख के आपने क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। उसके बाद थोड़ी नेक्स्ट लेवल की मैंने गुफ्तगू की है, जो आपको यूनिवर्सिटी में जब आप कोर्सेज पढ़ोगे तो ये अंडरस्टैंडिंग के लिए थोड़ा बेहतर होगा कि dependent क्या होता है, इंडिपेंडेंट सब चीजें क्या होती हैं। ठीक है बच्चों, तो इस लेक्चर में इतना ही। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में 7.4 7.5 हम कंप्लीट करना स्टार्ट करेंगे। ये जितने टॉपिक हैं लॉ ऑफ प्रोबेबिलिटीज वाले, ये 7.5 के टॉपिक हैं। पहले जो हमने टॉपिक डिस्कस किए हैं, मैं कॉम्प्लीमेंट्री वाले या बेसिक प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला डिस्कस किया था, वो 7.4 के टॉपिक है। इस लेक्चर में इतना ही। कोई सवाल हो तो जरूर पूछ लेना। अल्लाह हाफिज।